हमको भी जब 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 जबवत पड़ी, हम लोग साथ विधायक रहे, मंत्री रहे, संग्जन का काम हम लोगों ने साथ साथ किया, और जब 2008 में विधान सवा का चुनाओ आया, तो किसके नित्रत में हम चुनाओ लड़ें, जब ये विचार हुआ तो एक ही नाम समझ में आया, कि नरेंज सिंग्तों मर अगर अद्धिक्ष बन जाएंगे, तो सब को साथ लेके समेट के चलेंगे, 2013 में भी गोई हुआ, ये आपका प्राज प्यक्षित्व है, फिर लगा कि नरेंज सिंग्तों मर जी आजाएंगे, और अभी भी जब चुनाओ का प्रवंधन कोन समहले हैं, तो एक ही नाम हम लोगों को धान आया, नरेंज सिंग्तों मर, मुझे पूरा विश्वास है, जो उनका विशाल व्यक्तित्व है, सब को साथ लेके चलने का जो सोच और सुभाओ और व्योहार है, उसके कारण, वो विधान सभा में अध्धच्छ पद की गरिमा बढ़ाएंगे, और अधुद संचालों ने सदन का करेंगे, समा सत्रहुचा मृत्रे चाता था माना अप मानियो, सीटोष्ल सुभ दुखे सु समा संग विवर्जिता, तुलुनिन्दा इस्तुर मौर्वनी संतुस को एन केन चिता, अनिकेता इस्तिर मतिर भक्तिमान वें प्रियोर नरा, सत्तु और मित्र में समान, सुख और दुख में समान, मान और अप्मान में समान एक अध्वत व्यक्तित्व है उनका निश्चित दौर पर वो इस सदन की गरिमा बढ़ाएंगे और जिस धेंग से सुचावी संचालन करेंगे प्रदेश की जंता को भी लाब होगा सरकार तो अपना काम करेगी ही लेकिन प्रतीक भक्ष भी अपनी बात कहेगा मैं एक बार फिर उनको बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ उनका अभिननन करता हूँ और हमारे सदन के सबसे वरिष्ट सदस्य जिनों प्रोटेम स्पीकर के रूप में इतने दिन तक सदन का कुसल और सुचारी संचालन करके गरिमा बढ़ाई है मैं उनका गोपाल स्री गोपाल भारगप जी कापी अभिनननन करता हूँ उनको धन्यवाद देता हूँ आपका अभिनननन बढ़ायां स्री नर्यन सिंग्त तौमर जी एक व्यक्ति नहीं एक संस्था है सुधीर गराजमेतिक अनभब की पूझी उनके पास है व्यराज व्यक्तित्व के वे धनी है वे धीर है बीर है गंभीर है पर अगर मैं सच मुझ कहूँ तो स्वर्गी स्रीमान अटल बहरी बाजपेजी की तरह मद्देश के संदर में जे अजाद सब्तू है पक्षो पक्षो उनकी कारी सेरी से सदैब प्रभादित रहा है मुझे पूरा विस्वास है क्योंकि जो उनके पास राज़्यतिक अनभब की पूझी है और जैसा द्यक्तित्य होंका मुक्त संगो अनभबादी जिती उत्साह समन विता मुक्त संगो मतलब पक्षो और विपक्ष दोनों का ध्यान रखते हुए सदन का संचालन करेंगे एक पक्ष के नहीं रहेंगे अहिंकार उन्हें छूने ही गया और धैरी की तो वे प्रिती मूर्ती हैं लंबे समय से हमारा साथ रहा है मैं कहूं जब से हो सबाल आए तब से मैंने कभी धैरी खोते हुए उन्हें नहीं देखा और उत सास सदेब भरी रहते हैं चाहे एक राजनेतिक कारी करता के ना दे अपने कर्तब्यों का निर्वा हो या पारस ने के केंदरी कर्शी मंत्री तक की भूंगिता आप लोग नघनी उस समय देखा होगे जब जिएज में किसान अंदुनें चलना था बड़े जोस पे किसान ने ता आते थे नेकिन नरेंद सिंग जी जिशधनी से मुस्कुरा का बात करते थे तो उनका सारा गुस्था सांथ हो यादा ता उच्छड़ा गर के बादल बेहिए।